Good morning students, welcome to online classes. Previous lectures में हमने विंडो के बारे में प्रैक्टिकल्स में देखा था, प्रैक्टिकल में विंडो होती क्या है, विंडो पे काम कैसे करते हैं, विंडो में डेस्कटॉप क्या है, आइकन्स क्या है, इनके बारे में हमने पढ़ा था। आज उसी के बारे में आपको थोड़ा सा थ्योरेटिकली बता रहे हैं विंडो होती क्या है। तो आज हम टॉपिक ले रहे हैं विंडोज़। तो विंडोज़ हम टॉपिक ले रहे हैं तो विंडो का मतलब क्या है? विंडो एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि क्या करता है, विंडो कंप्यूटर को चलाने में हेल्प करता है। ठीक है, ये देखें तो ये विंडोज़ हमारा टॉपिक और ये हमारे विंडोज़ का एक डेस्कटॉप आइकन है हमारा। देखें यहाँ पे आपने देखा और देख रहे हैं आप फिंगर्स लग रही है, वहाँ पे जो फिंगर लगे वो हमारा डेस्कटॉप है और फिंगर्स की हेल्प से हम क्या कर रहे हैं, उसको टच करके हम उसमें इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। ठीक है, और इसमें जो भी आप देख रहे हैं आप छोटे छोटे जो हैं वो आइकन्स हैं और आइकन्स के रूप में हम हेल्प से हम इस पर काम करते हैं। ठीक है, हम आगे चलते हैं, विंडो के बारे में पढ़ते हैं। विंडो की definition, definition of window. Window की जो डेफिनेशन है उसमें देखिए, window develop by Microsoft corporation. Window को माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन ने डेवलप किया था। Window mostly most commonly use operating system, मतलब विंडो का यूज जो है वो मोस्टली ऑपरेटिंग सिस्टम के रूप में किया जाता है। और ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब होता है एक ऐसा सिस्टम जो कि विंडो की हेल्प से किसी भी कंप्यूटर सिस्टम को ऑपरेट करने में हेल्प करता है, वो हमारा विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका window is a separate viewing area on a computer screen. मतलब विंडो क्या एक सेपरेट व्यू एरिया है जहां पे हम देखते हैं किसी भी आइकन को, किसी फाइल या फोल्डर को स्क्रीन के ऊपर, वो हमारा विंडो कहलाता है। Window is a graphical control element, मतलब इसमें ग्राफिक्स की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। इसीलिए ये किस पर बेस्ड होता है, जीयूआई टेक्निक पर बेस्ड होता है। ठीक है, तो विंडो का मतलब समझा मैं, विंडो मतलब ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसकी सहायता से हम कंप्यूटर सिस्टम में कार्य करते हैं, वो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाता है। अब नेक्स्ट स्लाइड जो है उसमें है वर्जन्स ऑफ विंडोज, मतलब विंडो के कौन-कौन से वर्जन मार्केट में आ चुके हैं और कौन-कौन से वर्जन हम यूज कर चुके हैं। तो आप देखें यहाँ पे विंडो 1.0 1981 में बना था, ये सबसे पहला विंडो का वर्जन था, ये विंडो 1.0 1981 में बना था। इसके बाद विंडोज 2.x, x का मतलब है यहाँ पर इसकी सीरीज थी, जैसे 0.0, 2.1, ठीक है, ये इसकी सीरीज थी जो कि 1987 में डेवलप की गई थी। फिर विंडो 3x, 3.x, x का अगेन वही, तो यहाँ पे जो हमारा है 3.0 है, 3.1 है, 3.2 है, जो कि 1990 में डेवलप की गई थी। इसके बाद आता है विंडो 95, ये 1995 में डेवलप की गई थी। इसके बाद है 98 जो कि 1998 में डेवलप की गई थी। इसके बाद है एन टी एन टी 1999 में डेवलप की गई थी, ठीक है। इसके बाद है विंडोज़ 2000, ये जो 2000 में डेवलप की थी। फिर है विंडो एक्सपी। एक्सपी जो है ये सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली विंडो है, जिसको यूज़र फ्रेंडली हम विंडो भी कहते हैं, जो कि यूज़र को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है किसी भी कार्य के लिए। ये 2001 में डेवलप की गई थी। फिर आया विंडोज़ विस्टा 2006 में, फिर आया विंडोज़ 7 2009 में, फिर आया विंडोज़ 8 एंड 8.1 2000, ठीक है। इसके बाद आया विंडोज़ 10 2012 में, उसके बाद आया टोंटर सी ई 2017। सी का मतलब ज़्यादातर ये पाम टॉप पे या फिर फ़ोन्स में जो विंडो यूज़ होती है वो विंडोज़ सी ई है। तो ये आपकी विंडोज़ के वर्जन्स थे कुछ। अब है hardware requirement for Windows. Window के लिए कौन-कौन से हार्डवेयर पार्ट की हमें आवश्यकता होती है जिससे कि हम विंडो को रन कर सकें, चला सकें, इंस्टॉल कर सकें। तो सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट है वो है प्रोसेसर। जो प्रोसेसर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि प्रोसेसर के द्वारा ही हम प्रोसेस करते हैं किसी भी कार्य को, ठीक है। तो इसकी रिक्वायरमेंट है one giga hertz core I three, मतलब जो लेटेस्ट चल रहा है वो गीगा हर्ट्ज में चल रहे हैं, ठीक है। और core I three, core I five है, आई सेवन भी आ चुका है, लेकिन I three जो है बेसिक जो हमारा अभी काम में आता है वो I three आता है, ठीक है। आई फाइव भी आ चुके हैं आजकल, वो आई फाइव आगे देखेंगे। उसके बाद रैम होनी चाहिए। रैम का मतलब है रैंडम एक्सेस मेमोरी, एक ऐसी मेमोरी जो कि रैंडमली एक्सेस करने काम आती है, जिसमें हम रीड राइट दोनों काम कर सकते हैं, ठीक है। ये सबसे पहले जो डाटा जाके स्टोर होता है वो रैम में ही जाके स्टोर होता है, उसके बाद हम सेकेंडरी मेमोरी में सेव करते हैं। तो रैम हमें चाहिए, वो चाहिए हमें फोर जी बी की, जो कि सिक्सटी फोर बिट के लिए चाहिए, ठीक है। फिर है हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव का मतलब रैम के बाद, मतलब प्राइमरी मेमोरी है रैम, उसके बाद डाटा जहाँ सेव होता है वो हार्ड डिस्क कहलाती है, हार्ड ड्राइव कहलाती है। वो वन टी बी की आजकल आ रही है सिक्सटी फोर बिट के लिए। फिर है ग्राफिक्स कार्ड। ग्राफिक्स कार्ड आजकल हमें यूज़ करते हैं, ग्राफिक्स मतलब जो कि ग्राफिक्स को ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। क्योंकि विंडो हमारी क्या है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के द्वारा चलती है, ग्राफिक्स पे डिपेंड होती है, इसलिए ग्राफिक कार्ड का हम यूज़ करते हैं। फिर है मॉनिटर, जिसपे हम मॉनिटर मतलब एक ऐसी स्क्रीन है जिसपे हम क्या करते हैं, किसी भी काम को शो करते हैं, देखते हैं, ठीक है। ये एलईडी आजकल चल रहे हैं मार्केट में, सबसे ज़्यादा एलईडी मॉनिटर चल रहे हैं, ठीक है। एलईडी का मतलब होती फुल फॉर्म है लाइट इमिटेड डायोड या डिस्प्ले, मतलब जो कि लाइट्स के माध्यम से डिस्प्ले करते हैं वो मॉनिटर्स हमारे एलईडी मॉनिटर कहलाते हैं, जिसमें कलर का फ्लक्चुएशन कम होता है, कलर फैलता कम है और क्लियरिटी ज़्यादा होती है।
इसके बाद कीबोर्ड है। कीबोर्ड मल्टीमीडिया कीबोर्ड्स हैं। मल्टीमीडिया मतलब ऐसे कीबोर्ड जो मल्टीमीडिया इसमें आते हैं, इसमें हम साउंड भी है, डिस्प्ले भी है, कॉन्ट्रास्ट भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं और लगभग 108 कीज़ जो आती हैं इसमें वो आती हैं, जिसमें नंबर्स की हैं, फंक्शनल की हैं, अल्फ़ाबेटिकल की हैं, कंट्रोल की आती है, हमारी सिंबल्स की आती हैं, हमारी एडिटिंग कीज़ आती हैं, ये हमारी कीज़ होती हैं। फिर है माउस। माउस जो है वो थ्री या टू बटन माउस होता है। अभी तो थ्री बटन माउस चल रहे हैं जिसमें लेफ़्ट, राइट और सेंटर जो होता है वो स्क्रॉलर कहलाता है। लेफ़्ट बटन से हम किसी फाइल या फोल्डर को सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं, डबल क्लिक करके डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। राइट बटन से हम सेलेक्ट कर सकते हैं, एक मेनू आता है, मेनू के द्वारा हम खोल सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हार्डवेयर पार्ट्स थे जिनकी रिक्वायरमेंट हमारे सॉफ्टवेयर जो विंडो सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम, उसको चलाने में पड़ती है। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड है हमारी features of window. Features of window मतलब इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं विंडो की। तो इसमें कुछ विंडो की विशेषताएं, सबसे पहले है जी you I based, मतलब जो विंडो है हमारी वो जी you I based होता है। जी यू आई की फुल फॉर्म है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, मतलब इसमें ग्राफिक्स की हेल्प से यूजर को इंटरेक्शन करने की परमिशन दी जाती है। हर काम ग्राफिक्स की हेल्प से किए जाते हैं, आइकन्स की हेल्प से किए जाते हैं। जैसे मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में आपको बताया था प्रैक्टिकली कि ग्राफिक्स या आइकन का यूज़ कैसे करते हैं, जिससे कि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा काम और आसानी से हम कर सकें, वो हमारा ग्राफिक्स यूज़र इंटरफेस की बेस। सेकंड है स्पीड, मतलब विंडो जो है उसकी स्पीड बहुत फास्ट होती है, वो बहुत फास्टली किसी भी कार्य को आइकन्स की हेल्प से या ग्राफिक्स की हेल्प से कर सकता है। ठीक है, इसके बाद यूज़र फ्रेंडली। यूज़र फ्रेंडली क्यों बोला जाता है इसे? क्योंकि ये यूज़र को बहुत सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करता है जिसके माध्यम से किसी भी कार्य को आसानी से किया जा सकता है। ठीक है, कुछ प्रीडिफाइंड टूल्स हैं जैसे आइकन्स हैं, फोल्डर हैं, फाइल हैं, शॉर्टकट्स हैं, ठीक है, टास्क बार है, इनके सहायता से हम किसी भी काम को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, इसलिए विंडो को यूज़र फ्रेंडली भी कहा जाता है। फिर है कॉम्पेटेबिलिटी, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट होता है, बहुत आसानी से इसको कॉम्पैक्टली हम काम कर सकते हैं इस विंडो में। ठीक है, फिर है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। जो विंडो होती है बहुत ही सेफ और सिक्योर होती है क्योंकि इसमें इनबिल्ड एंटीवायरस आते हैं। एंटीवायरस की हेल्प से हम वायरस के अटैक को रोक सकते हैं। जो वायरस हमारे इसमें आ जाते हैं उनको रोक सकते हैं, उनको स्कैन कर सकते हैं हार्ड डिस्क को और बाकी हमारे जो रिकॉर्ड्स हैं और जो भी वायरस है उसको हम उसमें से हटा सकते हैं। इसलिए विंडो बहुत सिक्योर है और उसमें फायरवॉल्स का भी यूज़ किया जाता है जो कि अनऑथराइज यूज़र को या अनऑथराइज एक्सेस को परमिशन ही नहीं देता है कुछ भी एक्सेस करने की।
नेक्स्ट है इंटरफेस। इंटरफेस जैसे आपने अभी थोड़ी देर पहले समझा, इंटरफेस मतलब कम्युनिकेशन। तो विंडो हार्डवेयर और यूजर के बीच में इंटरेक्शन प्रोवाइड करता है, इंटरफेस प्रोवाइड करता है, और जिससे कि कोई भी यूजर बहुत आसानी से विंडो में कार्य कर सकता है। नेक्स्ट है आइकन। आइकन्स, विंडो में आइकन्स होते हैं और इन आइकन्स की हेल्प से हम किसी भी कार्य को बहुत आसानी से कर सकते हैं। आइकन्स का यूज इसलिए किया जाता है कि कम जगह में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन को हम बता सकें। ठीक है, बहुत लेस स्पेस लेता है। और आइकन्स की हेल्प से देखें, यूजर मैंने प्रैक्टिकली बताया था आपको कि एक टेक्स्ट लिख दें हम पचास लाइन का तो वो कम समझ में आएगा, जबकि एक छोटा सा आइकन बना दो तो वो जल्दी समझ में आएगा। ठीक है, तो इसीलिए हम आइकन्स का यूज करते हैं विंडो के अंदर। नेक्स्ट है handling input output operation. Window में पेरिफेरल डिवाइसेस, जिसे हम इनपुट आउटपुट डिवाइसेस भी कहते हैं, इनकी हेल्प से इनपुट आउटपुट ऑपरेशन को परफॉर्म किया जाता है। जैसे कीबोर्ड है, माउस है, लाइट पेन है, जॉयस्टिक है, ये इनपुट डिवाइस हैं जिनके द्वारा हम इनपुट दे सकते हैं कंप्यूटर के अंदर। मॉनिटर, प्रिंटर, प्लॉटर, स्पीकर, ये आउटपुट डिवाइस हैं जिनके द्वारा हम किसी भी प्रकार के रिजल्ट को, आउटपुट को शो कर सकते हैं, दिखा सकते हैं। फिर multitasking, window multitasking environment provide करता है। मल्टीटास्किंग का मतलब होता है एक साथ एक से ज्यादा टास्क परफॉर्म करना। विंडो में एक साथ एक से ज्यादा टास्क को परफॉर्म किया जा सकता है। जैसे आप गाने सुन सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, कोई भी टाइपिंग कर सकते हैं। तो ये एक साथ डिफरेंट टास्क हम परफॉर्म कर रहे हैं, तो वो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है हमारा विंडो। फिर है multi user support. Window multi user support environment provide करता है जिसमें हम एक साथ एक से ज़्यादा यूजर्स को एक काम को शेयर कर सकते हैं करने के लिए। Next, drag and drop. Drag and drop facility provide करता है। ड्रैग एंड ड्रॉप का मतलब होता है कि किसी भी फाइल या फोल्डर को, आइकन को, किसी भी डॉक्यूमेंट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव किया जा सकता है आसानी से। ड्रैग एंड ड्रॉप का मतलब होता है, ड्रैग मतलब खींचना, ड्रॉप मतलब छोड़ना, मतलब एक स्थान से खींचते हुए दूसरे स्थान पर ले जाकर उसको छोड़ देना ही ड्रैग एंड ड्रॉप टेक्निक कहलाती है। फिर है प्रॉम्प्ट। विंडोज प्रॉम्प्ट को भी सपोर्ट करता है। प्रॉम्प्ट मतलब है हमारा जिसमें हम डॉस की कमांड्स लिख सकते हैं, उसको भी विंडोज सपोर्ट करता है। तो इसमें एक फैसिलिटी प्रोवाइड की है प्रॉम्प्ट, जिसमें हम कमांड टाइप करके भी किसी भी प्रकार के कार्य को कर सकते हैं। नेक्स्ट है माउस पॉइंटर। जो विंडो है हमारा वो माउस पॉइंटर को भी सपोर्ट करता है। वो क्यों करता है? क्योंकि विंडो हमारा GUI टेक्निक पर बेस्ड है। और जो GUI technique पर बेस्ड है तो ये क्या करेगा, ग्राफिक्स को सपोर्ट करता है, माउस को सपोर्ट करता है। हम माउस की हेल्प से किसी भी आइकन को, फाइल को, फोल्डर को क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो माउस सपोर्ट करता है कि मतलब माउस की हेल्प से हम विंडो में बहुत ही आसानी से आइकन्स की हेल्प से क्लिक करके किसी भी प्रकार के कार्य को कर सकते हैं, ठीक है। ये प्रॉम्प्ट, सॉरी दो बार आ गया, तो प्रॉम्प्ट का मतलब हमने पहले पढ़ चुके थे, प्रॉम्प्ट का मतलब क्या होता है, प्रॉम्प्ट के द्वारा हम क्या करते हैं, विंडोज की कमांड्स को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो ये थे हमारे फीचर्स ऑफ विंडो। तो आज के लेक्चर के लिए विंडोज़ का इतना है। आज के लेक्चर में हमने पढ़ा विंडो क्या है, विंडो के फीचर्स क्या हैं, विंडो की डेफिनेशन क्या है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे जैसे विंडोज़ के कंपोनेंट्स क्या हैं, ठीक है। Thank you.